Hello friends and welcome back to the new episode of Crafetaria. मैंने भी बहुत सारे क्ले आर्ट के बॉटल लैम्प्स ऑनलाइन देखे हैं, मैं सर्व करती रहती हूँ नया आइडियाज़ के लिए, पर मैंने देखा कि बहुत सारे क्ले आर्ट्स बहुत ज़्यादा मुश्किल होते हैं, आसानी से हर इंसान उसे नहीं कर सकता। तो मैं आपके लिए बहुत ही ईजी तरीके लेके आऊँगी डेकोरेशन के, जो आप अपने बॉटल्स पे कर सकते हैं। प्लस मैं आपको आज सबसे पहले बताने वाली हूँ कि आप कोई भी बॉटल आर्ट स्टार्ट करने से पहले उसके बेस को क्लीन कैसे कर सकते हैं। बहुत सारे अल्कोहल के बॉटल्स आते हैं जो डिज़ाइंस में बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं, उनकी स्ट्रेंथ भी, बॉटल की जो ग्लास होती है वो भी बहुत सॉलिड होती है, और पर उनके जो नॉब्स होते हैं, bottle कैप्स होते हैं, वो बहुत मुश्किल होता है निकालने के लिए। मैंने खुद पर्सनली जब ट्राई कर रही थी स्टार्टिंग में, जब मुझे पता नहीं था एग्जैक्टली कि ये कैसे खुलते हैं, तो मैंने काफ़ी सारे सारे बॉटल्स के जो नेक होते हैं उनको ब्रेक कर दिया था। तो ऐसी गलती अगर हम करते हैं तो मैं बहुत छोटा सा और स्वीट सा ये वीडियो लेके आई हूँ और इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि बॉटल लैंप बनाने के लिए या बॉटल आर्ट करने से पहले जो बेसिक स्टेप है, जो बॉटल को क्लीन करना है, इस पर ये मेरा वीडियो है। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा बन रहा था, इसलिए मैंने इसे पार्ट्स में बनाया है। इसके तीन या चार पार्ट बनेंगे जिसमें मैं आपको एक एक बॉटल को डिटेल्स में डेकोरेट करना बताऊंगी। तो आज फर्स्ट पार्ट में हम इसे क्लीन करना सीखेंगे और बॉटल का बेस हम कैसे तैयार कर सकते हैं बॉटल आर्ट के पहले। तो stay tuned, watch the video till end, क्योंकि बीच में अगर आप स्किप करते हैं तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको समझ में नहीं आती, फिर आप कमेंट में मुझसे पूछते हैं कि ये कैसे किया आपने। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बीच में से स्किप ना करें, क्योंकि जहाँ पर वीडियो लेंथी होती है मैं उसको वैसे भी स्पीड अप कर देती हूँ, इसलिए आपको पता नहीं चलता बाद में अगर आप स्किप करते हैं। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें और स्टे ट्यून्ड, क्योंकि आने वाले वीडियोस भी आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाले हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करें और सबसे पहले मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। देखते हैं आज हमें क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ली है एक विस्की की बॉटल। अगर आपके पास ऐसी बॉटल्स नहीं हैं तो आप जो कबाड़ी होते हैं, जो पुराना सामान ख़रीदते हैं, उनके पास ऐसी बॉटल्स बहुत ही ईजिली मिल जाती हैं। मैंने खुद उनसे दस पंद्रह बॉटल्स ख़रीदी हैं। तो आप ऐसी अलग-अलग डिफरेंट शेप की बॉटल्स इनसे ला सकते हैं। तो यहाँ ये sticker हटाने के पहले मैंने इस बॉटल को गीला कर लिया है और यहाँ अच्छे से पानी इस sticker पर लगा रही हूँ। Sticker पे पानी लगाने से ये गीला होने के बाद जब हम इसको हीट करेंगे, तो ये मैंने सीधा इसको डायरेक्ट गैस पे हीट किया है, तो जो स्टिकीनेस होगी वो बहुत ही ईजीली निकल जाएगी। अगर आप बिना पानी लगाए डायरेक्ट इसको हीट करते हैं तो वो इतना अच्छी तरह नहीं निकलेगा, निकल तो जाएगा बट इतना ईजिली नहीं निकलेगा जितना ये पानी लगाने के बाद अपनी जगह छोड़ देता है। तो इस तरह से मैं इसको बहुत पास नहीं रख रही हूँ, थोड़ा दूर से ही मैं इसको बर्न कर रही हूँ। और देखिए कि ये जो पेपर है वो थोड़ा थोड़ा जलना शुरू हो गया है। एक बात का और ध्यान रखें कि जब आप ये काम कर रहे हैं तो जो बॉटल की जो कैप है वो अच्छे से बंद होनी चाहिए और अगर उसमें एक दो बूंद भी अल्कोहल है तो वो भी आप पहले पानी से वॉश अवे कर लें। तो देखिए ये कितनी ईजिली निकल गया है और सेम इसी तरह से हम पीछे वाला स्टिकर भी निकाल लेंगे। आप कभी ट्राई करिए, अगर आप हाथ से उसे निकालने की कोशिश करते हैं तो वो बहुत ही मुश्किल से निकलता है और कई बार ये बीच में से फट जाता है, जिसकी वजह से पूरा पेपर अच्छे से निकल भी नहीं पाता। तो ये बहुत ही टाइम सेविंग और बहुत ही इजी आइडिया है किसी भी चीज़ पे लगे स्टिकर्स को उतारने का। यही चीज़ आप प्लास्टिक की बॉटल्स के साथ भी कर सकते हैं, पर ध्यान रखें कि जब आप प्लास्टिक के साथ ये करें तो अंदर पानी भर लें पूरा, खाली प्लास्टिक की बॉटल्स पे हीट ना लगाएँ। तो अब देखिए इन दोनों तरफ़ अभी भी ग्लू है, वो स्टिक है और अभी ये बॉटल गर्म है। तो ध्यान रखें कि गर्म बॉटल को एकदम रूम टेम्परेचर पे आने दें। अगर आप इस गर्म बॉटल को डायरेक्ट ठंडे पानी में डाल देंगे तो ये तड़क जाएगी और ये ब्रेक हो जाएगी। अब ये जब तक गर्म है और हम इसको ईज़िली पकड़ पा रहे हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि इसकी हम इस नॉब को, इस जो bottle cap है, जो लॉक होता है बॉटल का, उसे हम इजीली कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा एक पेपर कटर लिया है मैंने और यहाँ पर मैं इसको कट लगा रही हूँ। तो आपको थोड़ा सा इसको रिपीटेडली करना पड़ेगा क्योंकि जो पेपर कटर होता है, जो मेरा पेपर कटर है वो काफ़ी छोटा है और हम थोड़ा सा इसको ध्यान से रख करेंगे ताकि आप अपने हाथ पर ना लगाएँ। आप ये मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, आप चाहें तो इसको किसी भी फ्लैट सरफेस पे लेटा कर ये काम कर सकते हैं, वो और भी ज़्यादा ईजिली आप कर पाएँगे। तो इस तरह से इसको हम पूरा कट कर लेंगे और ये बहुत ही ईजिली हम इसको निकाल लेंगे। तो इस तरह से आप किसी भी बॉटल को, जो विस्की अल्कोहल की बॉटल्स आती हैं, इस तरह का लॉक उन कैप्स पे लगा होता है, तो इसको हम बहुत ही ईजिली निकाल सकते हैं। तो इस तरह से अब मैं इस पेपर कटर की हेल्प से इसको कट कर दूँगी और ये आसानी से निकल आएगा। डिफरेंट डिफरेंट शेप्स की बॉटल्स होती हैं, विस्की, रम, अल्कोहल में बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं बॉटल्स की और बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइंस होते हैं। तो मैं कुछ डिज़ाइंस आपके साथ शेयर करूँगी और अगर आपके पास भी कोई आइडिया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, हम उसे भी ज़रूर ट्राई करेंगे। तो देखिए अब ये निकल गया है, इसका जो कवर था, जो लॉक था, और अब इसके अंदर के इस प्लास्टिक नॉब को काटने के लिए मैंने इस कटर को थोड़ा सा गर्म किया है और ये ईज़िली कट हो गया है। तो इसको हम कट करके इसको भी हम रिमूव कर देंगे और ये बहुत ही इजी वे है इस कैप को निकालने के लिए। अगर आपने कभी ट्राई किया है और आप नहीं निकाल पाए हैं तो आप ज़रूर समझ पाएँगे कि ये कितना ईजी हो गया है। और इसी तरह एक वाइन की बॉटल भी थी जिसे मैंने सिंपल निकालने की कोशिश की। और अब हम बताएँगे कि जब ये रूम टेम्परेचर पे आ गई हैं बॉटल्स तो हम इसको ऊपर से कैसे क्लीन करेंगे। तो जो स्टिकी पार्ट है, जो गम इसके ऊपर लगा हुआ है स्टिकर्स का, उसको हम कैसे रिमूव करेंगे। इसके लिए हम इसको अच्छे, बहुत गर्म पानी में इन बॉटल को इंसर्ट करके रख देंगे। करीब आधे घंटे के करीब हम इन्हें रख देंगे। बॉटल्स को इंसर्ट करने के लिए आप इसके अंदर पानी फिल करें और उसके बाद इसे रखें, नहीं तो ये ऊपर फ्लोट होती रहेंगी। तो इस तरह से हम इसे आधे एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे ईज़िली रिमूव करेंगे और पूरी बॉटल को क्लीन करेंगे। तो आधा घंटे के बाद मैंने यहाँ पर एक बर्तन साफ़ करने वाला स्क्रबर यूज़ किया है और थोड़ी सी सोप मैंने यूज़ की है ताकि जो स्टिकीनेस है वो अच्छे से रिमूव हो जाए। तो इस तरह से आप बहुत ही इजी वे में इन बॉटल्स को क्लीन कर सकते हैं और जब आप किसी क्लीन सरफेस पे कोई भी आर्ट करेंगे तो वो बहुत ही इजी होता है और बहुत ही सुंदर दिखता है। तो इस तरह से ये बॉटल मैंने क्लीन कर ली है और इसी तरह से मैं दूसरी बॉटल को भी क्लीन कर लूँगी। अगर आपको इन बॉटल आर्ट्स को सीखना है, अगर आप देखना चाहते हैं कि मैंने इन बॉटल्स को कैसे डेकोरेट किया है, इनको कैसे डिज़ाइन किया है और पर्सनली ये जो विस्की की बॉटल है ये मेरी फेवरेट है, तो इसको मैंने डेकोरेट किया है अपने मम्मी पापा की एनिवर्सरी के लिए। तो देखिएगा ज़रूर अपने मेरा नेक्स्ट वीडियो जिसमें मैं इसको डेकोरेट करने वाली हूँ और आप किसी को भी एक पर्सनल टच के साथ ये गिफ्ट कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा यादगार और सुंदर गिफ्ट बनेगा। तो इस तरह से मैंने इन दोनों बॉटल्स को क्लीन कर लिया है और देखिए, क्योंकि ये डिफरेंट कलर में हैं तो ये अभी कितनी सुंदर लग रही हैं। अगर आप इसे कुछ भी डेकोरेशन के लिए यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसे सिंपल पानी डाल के मनी प्लांट की कुछ दो तीन बेल इसमें डाल सकते हैं और किसी भी घर के इनसाइड कोने में आप इसे रख सकते हैं। वो अपने आप में बहुत ही सुंदर और स्टाइलिश लगता है। Thank you.